नमस्ते मैं हूँ सुरेश कुमारे कलब गया और आप देख रहे हैं हिंदुस्तान न्यूज और टिप्स जिस घंटे के बजने कंचजार किया जा रहा था वे बज गया कल तक हिरमंडी जैसे रमनी कंस्तलों पर गुंगरू डास करते पाकिस्तानियों के अंधेरे में तोते उड़ने के नोबत आनपड़ी है पाकिस्तान इलेक्ट्रिक मीडिया रेगुलेटरी ओथर्टी यानि पेमरा ने इमरान लोडे से पावर इमरजैंश की गुहार लगाई है जिसका मतलब है पाकिस्तान जल्दी ही अंधेरे में डूबने जा रहा है पाकिस्तान में यह भी 72 साल में पहली बार होगा वैं भी इमरान के तबदीली वाले पाकिस्तान में मगर इमरान ने कह दिया है घबराना नहीं लेकिन इस्थती यह है कि पूरे पाकिस्तान के उध्धोगपतियों, छोटे कारोबारियों और आमजनत बे घबराट मची है बिजली कमपनियों की हलती यह है कि उन्होंने बोल दिया है अगर जल्दी पैसे का प्रबंद नहीं हुआ तो उत्पादन इकाईया बंद करने पड़ेगी यानि भारत को कश्मीर सोपने के बाद आप पाकिस्तान को एक और बड़े चैलेंज का सामना करना पड़ेगा दरसल पाकिस्तान की बिजली कमपनियों के पास इतना पैसा ही नहीं बचाय कि वे अपना खर्च चला सके इन कमपनियों पर करजा बढ़कर 2000 अरब रुपे हो गया है जिसमें हर महिने 41 अरब रुपे महिना का इजापा हो रहा है 32 साल के करज बढ़कर दुगने हो चुके है बड़ी बात यह है कि बैंकों ने भी साप कर दिया है कि पहले प्राने करज का ब्याद जमा करे उसके बाद अगले करज पर विचार किया जाएगा मगर हलत यह है कि कमपनियों दौरा बिजली उत्पादन की बात तो छोड़े उनके पास करमचारियों की तनख़ा तक के पैसे नहीं है बड़ी बात यह है कि पीपूल्स पार्टी की हुकुमत में इन कमपनियों पर 488 अरब रुपे का करज था नवाज सरकार 1100 अरब रुपे करद छोड़ कर गई थी जो डेड़ साल के भीतर अब 2000 अरब रुपे होने जा रहा है यानि पाकिस्तान में खत्री की घंटी बच चुकी है मज़ेगी बात यह है कि जब पूरी दुनिया में बैंको का ब्याज ओस्तन 4-5 फिस्दी होता है पाकिस्तान में इन्हें 14 फिस्दी ब्याज पर करज उठाना पढ़ रहा है बैंको द्वारा इन कंपनियों को दिये गए कर्द से दिवालिया होने का जोखिम पैदा हो गया है यानि इमरान लोडे ने उबले चावल के जिस पानी को रबडी बता कर छपरी अवाम को परोसा था उससे पूरी तरह परोसा उठ गया है इमरान के सामने बिजली पैदावार से जदा बिजली कंपनियों को बचानी की मुश्किल खड़ी हो गई है चोकाने वाली बात यह है कि पाकिस्तान के पास 25,000 मेगावाट बिजली उत्पादन करने की छमता है मगर उत्पादन 8-9,000 मेगावाट हो रहा है जबकि डिमांड 16,000 मेगावाट की बनी हुई है गरिमों में यह डिमांड 21-22,000 मेगावाट चली जाती है जिससे पाकिस्तान सरकार के हाथ पाओ अभी से फूलने शुरू हो गए है इस वक्त पाकिस्तान में बिजली के रेट दुनिया में सबसे महंगे है मगर बाउजूद इसके कमपनिया लगबग दिवालिया हो चुकी है बिजली कमपनियों पर कंट्रोल लखने वाली पेमरा ने इमरान सरकार से भारस से बिजली आयात करने का सुजाव दिया है पेमरा का कहना है कि पाकिस्तान भारस से बिजली खरीद कर इस मुश्किल से निकल सकता है अगर बिजली का आयात नहीं किया गया तो देश का 70% दिश्सा अंदरे में डूब जाएगा बड़ी बात यह है कि लोड सेटिंग की तेजी से बढ़ती जारी समश्या से उत्पादर इकाईयों ने अब खुदा आपिज कहना सुरू कर दिया है जिससे इमरान सरकार पर बिजली आयात करने का दबाब बढ़ गया है इसका असर आजजंता में दिखने लगा है खैपर पक्तून खवा, पंजाब और बुलुचिस्तान में लोग बिजली नहीं मिलने से सड़क पर उतराए है कई जगे जाम लगा कर तैर जलाए और बिजली कमपनियों के पुतले फूके है अब ऐसे परदर्शनों के पूरे देश में फैलने का जोखिम उत्पन हो गया है बिजली संकट से जूजते पाकिस्तान को लगता है कि भारत से बिजली खरीद कर देश को मुश्किल से निकाला जा सकता है इसलिए बैक डोर डिप्लोमेसिक के मादम से इस पर भारत से बात की जा रही है आज ही पाकिस्तान के किर्शी मंतरी और भारत के किर्शी मंतरी की टिड़ी समस्चा पर एक वीडियो कॉनफरेंस हुई है संबवत पाकिस्तान अपनी फटी में भारस से संबन सामान्य करने का प्रियास कर रहा है वैसे वरस 2014 में पाकिस्तान द्वारा भारस से बिजली खरी देने की बात उठी थी जिसमें दोनों देशों के अधिकारियों ने एक MOU पर हस्तक्सर कर मंजूरी दी थी लेकिन पारेशन लाइन नहीं होने के चलते इसमें विलंब हुआ था भारत ने उस वक्त पाकिस्तान को 500 से 1200 मेगवाट बिजली बेचने का आश्वासन दिया था जबकि इस वक्त भारत 2 से 2500 मेगवाट अत्रिक्त बिजली पाकिस्तान को बेच सकता है पर पाकिस्तान की दिक्कत यह है कि उसके खजाने में इतने डोलर ही नहीं बचे हैं जो वे आयतित बिजली का खर्च उठा सके उसे सरकार का खर्च चलाने तक के लिए मोटे सूध पर करज उठाना पड़ रहा है 111 रब डोलर के भारी भरकम करज तले दभी पाक सरकार के लिए बिजली इकाईयों को बद करने के अलावा दूसरा विकल्प नहीं बचने वाला है पर बावजूद इसके भारश संपर की स्थापित किये जा रहे हैं यानि अनाज दाल समझेओ दवायों के बाद अब इस मदर्शा चाप मुल्क में दिया भी भारत की मदोलत जलेगा फिर ये कौन कहता है कि जिनना इस कटोना चाप मुल्क को मंदिनी की रियासत बनाने के ख्वाब दिखा कर गए थे आसा है दोस्तों वीडियो पसंदा आएगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमति दीजे जै जवान जै किसान जै हिंद वन्द मात्रम